क्या कानूनों पर रोक लगाएगा कोड़? हालात ये हो गए हैं इस देश में कि देश की सुप्रीम कोड़ को सरकार को ये कहना पड़ा कि अगर तुम से नहीं होता तो हम कानून स्टे कर देते हैं फसी सरकार विरोध धुआधार जल्दी से सरकार को ये बिल वापस लेना चाहिए रवसकार आप देख रहे हला बोला आपके साथ मैं हूँ अंजिना ओम कर्शेप कोड़ की फटकार खत्म होगी तकरार किसानों को लेकर सुप्रीम कोड़ में सरकार को फटकार लगाई है कानून के अमल पर रोक की बात तक कर दी है कमिटी बनाने की बात की ऐसे में सवाल ये कि क्या अब आंदोलन का सामाधान निकलेगा लगातार 47 दिनों से किसान दिल्ली के बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे उमीद की जा रही है कि कल देश की सबसे बड़ी अदालत 47 दिन बाद किसान सरकार संग्राम में तो समाधान नहीं निकला लेकिन सुप्रीम कोट ने आद सरकार को ऐसी सकती दिखाई कि किसानों के खेमे में थोड़ी उमीद जग गई है सुप्रीम कोट ने ना सिर्फ सरकार की कोशिशों पर नाराजगी जताई बलकि ये भी साफ कर दिया कि वो करशी कानून पर रोक तो नहीं लगा सकती लेकिन उसके अमल पर रोक लगाने का मन बना चुकी है ये सरकार के लिए एक पड़ा जटका हो सकता है कल सुप्रीम कोट का फुल एंड फाइनल फैसला आने वाला है और सरकार की नीम्त उड़ी हुई है सवाल ये है कि क्या वाकई सुप्रीम कोट संसद में पास किये गए कानून पर सखत कदम उठाते हुए उसके अमल पर रोक लगा देगी सुप्रीम कोट की सुनवाई करने वाले तीन जजजेस के बेंच में शामिल है मुख्य नायादीश, ऐसे बोब्डे, नियामूर्टी SS बोबना और नियामूर्टी वी सुप्रमणिया मुख्य नायादीश, ऐसे बोब्डे ने सरकार से साफ कहा कि अगर आप में समझ है तो इन खानूनों पर अमल ना करे आज कोट में केंद्र सरकार को कड़ी फटकार लगी कोट ने कहा कि किसानों पर केंद्र सरकार की अब तक की कोशशों से कोट निराश है कोट ने पूछा कि जब किसानों के लिए कुछ नहीं कर सकते तो नए कानून को होल क्यों नहीं करते यानि अमल पर रोक क्यों नहीं लगा देते फिर दो कदम आगे बढ़ते हुए कोट ने साफ कहा अगर आप होल नहीं करेंगे तो हम कर देंगे सीजाय ने कहा कि हमकृशी विशेशग्यों की एक कमिटी बनाना चाहते हैं और कमिटी की रिपोर्ट आने तक नए कानून के लागू होने पर रोक लगाना चाहते हैं कोट ने कमिटी के लिए किसानों और सरकार से नाम भी मांगे हैं आज शाम अंतरिम आदेश भी आ सकता है कोट ने कहा कि संभव हुआ तो टुकडों में फैसला देंगे मही सरकार ने अपने पक्ष में दलील देते हुए बार बार यही कहा कि किसानों का एक बहुत बड़ा हिस्सा इन कानूनों के समर्थन में है केंदर सरकार ने नए खिश्शी कानून पर रोक लगाने का भी विरोद किया केंदर की तरफ से ये दलील भी आई कि कानून पर रोक लगाना इसलिए सही नहीं है क्योंकि ऐसी रोग तब तक नहीं लग सकती जब तक कानून मौलिक अधिकार या सम्विधान के प्रावधानों के खिलाफ न हो पड़ी करना उप्युक्त नहीं है सुप्रीम कोर्ट कल फिर सुनवाई करेगा बाखी सुप्रीम कोर्ट का आधेस तो सर्वापरी है इससे बड़ा नकारापन इससे ज्यादा जिद और एहंकार शायद यहत्तर साल में किसी सरकार के साथ नहीं हुआ होगा मैं समगता हूँ के अभी भी समबलने का समय है अभी जो जिद है जो उनका अडियल बरता हुआ है उसको छोड़ देना चाहिए नीत साफ करके इस मावले को नवटा लेना चाहिए अब सुनिये किसानों का सुप्रीम कोट के सहसक्षे पर कितना भरूसा है और वो भी एक ऐसे वक्त पर जब मुख्यन आधिश खुद धरने पर बैटे बुज़ुर्गों और महिलाओं से अपील कर रहे हैं कि वो इस ठंड में प्रदर्शन की सिर्थ छोड़ दे ह MOSC बलेखी थीक संज्ञान में लिया ही और फैसला सरकार को लेना है कानून सरकारने बनाइए हैं सरकार ही कानून वाप्सिले घर कल सुप्रीम फैसला आएगा इस बवाली ठंड में प्रदरशन का भविश्य भी सी फैसले पर निर्भर करेगा और सरकार के तीनों कानूनों का कल की संजेश शर्मा के साथ आज तक प्योरो